आज हम बनाने जा रहे हैं vegetable spring roll, जिसे बनाना बहुत आसान है। बच्चों के लंच बॉक्स में कुछ अलग देना हो या घर में कोई पार्टी रखी हो या खुद का ही चटपटा खाने का मन हो तो इस तरीके से हम Spring roll बनाकर रख सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Manohar ki rasoi में। आज हम बना रहे हैं vegetable spring roll. इसे बनाना बहुत आसान है और इसे झटपट बनाकर खाया जा सकता है। तो चलिए Spring roll banana स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। Vegetable spring roll बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कटोरी मैदा लिया है। मैदा की जगह आप चाहे तो गेहूँ के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। एक चम्मच डाल रही हूँ इसमें ऑयल। नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आटे में अच्छे से मिक्स करना है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हम इसका सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे। जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं वैसे ही गूंथ लेना है। देखिए इस तरीके से हमने आटा लगा लिया है। आटे को हमने सॉफ्ट लगाया है। अब इसको ढककर रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। आटा हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। तब तक हम स्टफिंग तैयार करते हैं। एक पैन में एक चम्मच ऑयल डाला है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा लहसुन कट करके डाल दिया है। यहाँ आप हींग भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा अदरक कद्दूकस करके डाल दिया है। अब इसमें एक बड़ी साइज़ का प्याज कट करके डाल देंगे। प्याज को मैंने लंबा लंबा काटा है। इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हरी मिर्ची। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो हरी मिर्ची को स्किप भी कर सकते हैं। दो मिनट के लिए हम प्याज को अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ लंबी साइज़ में कटी हुई शिमला मिर्च। ये लाल शिमला मिर्च है। साथ ही मेरे पास ये पीली शिमला मिर्च भी थी तो ये भी मैंने डाल दी है। आपके पास जो भी सब्जियाँ हो वो इसमें ऐड कर सकते हैं। आप इसमें पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं। तो दो मिनट हम सब्जियों को अच्छे से पका लेंगे। Vegetable spring roll बना रहे हैं तो इसमें आप अपने मनपसंद की कोई भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। इसमें डाल रही हूँ मैं कद्दूकस किया हुआ खीरा। सभी सब्जियों में अच्छी मात्रा में पानी होता है तो अच्छे से पानी को सुखाना है। इसमें डाल देंगे नमक। इससे सारी सब्जियों का पानी अलग हो जाएगा और सब्जियाँ सॉफ्ट हो जाएगी। दो मिनट चला लेते हैं। देखिए आप देख सकते हैं सब्जियों में कितना पानी है। अब इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर। आप जितना स्पाइसी खाना चाहें उतने लाल मिर्ची डाल सकते हैं। दो मिनट के लिए चला लेंगे।
गैस की फ्लेम को धीरे ही रखना है ताकि हमारी सब्ज़ियाँ जले नहीं। दो मिनट लीड लगाकर हम सब्जियों को सॉफ्ट होने तक पकाएँगे। दो मिनट बाद चेक कर लेते हैं। सारी सब्ज़ियाँ हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। और देखिए पानी भी इनका सूख गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सोया सॉस। दो चम्मच मैंने सोया सॉस डाला है। एक चम्मच डाल दिया है टमाटो सॉस। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो लीजिए हमारी स्टफिंग तैयार है। इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब हमारा आटा भी सेट हो गया है अच्छे से। तो इसकी हम छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। जैसे हम रोटी बनाते हैं, उसी आकार की लोइयाँ बना लेंगे। ये सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर ली है। अब चकले पर रखेंगे थोड़ा सा सूखा आटा और इसको लोई को बेल लेंगे। जैसे हम रोटी बेलते हैं, वैसे ही सारी लोइयाँ बेल कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम सारी रोटियाँ बेल लेंगे। ये सारी रोटी मैंने बेल ली है। अब एक रोटी लेंगे, उस पर लगाएँगे थोड़ा सा ऑयल। अच्छे से इस पर ऑयल लगाएँगे और इस पर लगाएँगे हम थोड़ा सा सूखा आटा। अब इसके ऊपर रखेंगे हम दूसरी वाली रोटी और इसको फिर से बेल लेंगे। अच्छे से इसको रोटी की साइज़ की बेल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमने रोटी के आकार की बेल ली है। अब एक पैन को गरम कर लिया है और इस पर दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा इसको सेक लेंगे। ज़्यादा नहीं सेकना है, बस थोड़े से बबल्स आए, बस इतना ही सेकना है। थोड़ा थोड़ा दोनों साइड से सेक लेंगे, बस एक मिनट में ही ये सीख कर तैयार हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से हम सेक लेंगे। इस तरीके से हम Spring roll की सीट तैयार कर लेंगे। देखिए इस सीट को मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कितने आसानी से अलग हो जाएगी। तो इसी तरीके से हम सारी रोटियों को बेल कर इसकी सीट बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने सारी सीट बना ली है। बहुत ही आसानी से ये खुल रही है क्योंकि अच्छे से हमने तेल लगाया है और आटा स्प्रिंग किया था। तो हमारी सीटें तैयार है सब।
अब हमने एक कटोरी में थोड़ा मैदा लिया है, इसमें मिलाएँगे थोड़ा सा पानी और इसका एक साटा तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने एक साटा तैयार कर लिया है। अब हम एक सीट लेंगे, इसमें थोड़ा सा मसाला भरेंगे, दोनों साइड से फोल्ड करेंगे, इसे रोल करते हुए यहाँ से चिपका देना है। तो यहाँ हमने जो साटा तैयार किया है उसे इसको चिपका देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम रोल बना लेंगे। सारे रोल हम इसी तरीके से बना लेंगे। अब हमने पैन में थोड़ा सा ऑयल लिया है। ऑयल को हमने मीडियम गरम कर लिया है और इसमें सारे रोल डाल देंगे। एक बार में हमने चार ही रखे हैं। दोनों साइड से अच्छे से इनको कुक कर लेंगे। तेल हमारा मीडियम गरम होना चाहिए और गैस की फ्लेम भी मीडियम को रखेंगे। इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक हम सेक लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये खाने में, तो आप एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, धीमी आंच पर गोल्डन ब्राउन होने तक हमने इन्हें फ्राई कर लिया है। अब इन्हें निकाल देते हैं। इसी तरीके से हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारे Spring roll. सॉस के साथ, चटनी के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएँ।